स्वागत है होरर की दुनिया में हो लो खोदी मंदे और इन्जॉय करो दिल देला देने वाली होरर स्टोरीज ये कहानी उदित की है उदित की excitement उसके चहरे से ही जलक रही थी पूरे एक साल तक colleges के study from home mode में function करने के बाद finally वो दिन आ गया था जब उदित को उसके college offline mode में experience करने का मौका मिला था उदित ने पूने के एक college में ambition लिया था दिल्ली से पूने का सफ़र उदित के लिए बहुत से mixed emotions ला रहा था वो दिल्ली से था तो उसके parents ने उसके रहने के लिए choice boys hostel को चुना एक अच्छे महले में बना वो hostel उदित के रहने के लिए perfect था वहां रहने के कुछी समय में उदित अपने सभी hostel mates के साथ खुल मिल गया था वो लोग पढ़ाई के साथ साथ खूब मजाक मस्ती किया करते थे उदित ने अपने first year में एक subject का exam medical situation की वजह से miss किया था और उस subject में pass होना college के next year में proceed करने के लिए बेहत जरूरी था इसलिए उसी subject के re-exam के लिए उदित एक रात अपने कमरे में अकेला बैठा पढ़ रहा था उसके सभी roommate सो चुके थे और उदित अपनी study table पर पढ़ाई कर रहा था उदित को गाने सुनते हुए question solve करना पसंद था और वो अपने कानों में earphones पहने गाने सुन रहा था पर अचानक उसके गाने चलते चलते बंद हो गए उसने अपने फोन को उठा कर देखा तो उसकी बैटरी खतम हो गई थी उदित फोन को चार्जिंग पर लगाने के लिए उठा तो उसे किसी की सिस्कियां सुनाई दी उदित को लगा कि शायद कोई औरत धीमी सी अवाज में उसके कमरे के बाहर रो रही थी वो अवाज पहले तो बहुत दूर से आ रही थी पर धीरे धीरे उदित को वो अवाज और क्लिरली सुनाई देने लगी मानो वो रोती हुई औरत उसके करीब आ रही हो उधित उस अवाज का सोर्ज ढूढने की कोशिश करने लगा और कमरे के बाहर कॉरिडोर में देखने लगा कॉरिडोर में बिलकुल अंधेरा था पर वो शोर था कि उस कॉरिडोर में से ही वो अवाजे आ रही थी एक बॉईज हॉस्टिल में किसी लड़के की रोने की अवाज आना बहुत अजीब था उधित यही सोच रहा था कि तभी उसे पायल पहने किसी के चलने की अवाज भी आने लगी उन पायल पहने पहरों के कदम उसी की तरफ भढ़ते हुए सुनाई दे रहे थे पर उधित को कुछ भी नहीं दिख रहा था वो कदम तेजी से उसकी तरफ बढ़ने लगे और कुछी पलों में एक काला साया उसके सामने से होते हुए निकला उधित एकदम से घबरा गया फिर वो अवाजें कोरिडोर में ही कहीं खो गई उधित को कुछ समझ नहीं आ रहा था पर उसे अभी एक्जाम के लिए भी पढ़ना था फ्रेश होने के लिए वो अपने वाश्रूम में चला गया थंडे पानी से मूध होकर उधित शीशे के सामने अपना मूँ पोशने लगा पर जैसे ही वो तॉलिया उसकी आँखों से हटा उसे शीशे में अपने ठीक पीछे एक बेहत भ्याना कौरत लाल साडी पहने हुए दिखाई दी उसकी चमडी सड़ कर काली पढ़ चुकी थी और उसकी आँखों से आंसू बह रहे थे उधित उसे देखते ही सोर से चीखा और बिहोश होकर नीचे गिर गया उसकी चीख सुनकर उसका रूममेट धुरुव जाग गया उधित को जमीन पर गिरा हुआ देख वो भी थोड़ा खबरा गया वो उधित को उठा कर बिस्तर पर ले गया और उसके मुँपर पानी के चीटे डालकर उसे उठाया उठने पर उधित कुछ बढ़बढ़ाने लगा वो कहने लगा बाहर कॉरिडोर में वो पाहिल के अवाजें वो लाल साड़ी वाली औरत दुरुव को उधित की कोई भी बात समझ नहीं आ रही थी उधित का शरीर बुखार से तप रहा था दुरुव ने उसे एक बुखार की गोली दे कर उसे सोने को कहा दुरुव की नींद थोड़ी उड़ चुकी थी और उसे उधित की भी चिंता हो रही थी वो उधित की बातों के बारे में सोच ही रहा था कि दुरुफ को भी कॉरिडोर में पायल पहने किसी के चलने की अवाज आई वो एकदम चौक उठा क्योंकि उदिद भी ऐसी ही अवास के बारे में बात कर रहा था दुरुवस अवास के पीछे कॉरिडोर में चला गया पर उसे वहाँ कोई भी दिखाई नहीं दिया कॉरिडोर के अंधेरे में खड़े दुरुफ को अभी भी पायल पहने किसी के चलने के वाज आ रही थी और वो अवाज तेज होती जा रही थी दुरुव बहुत जादा डर गया और वहाँ से भाग कर बापस अपने कमरे में आ गया कमरे में घुसते ही उसने देखा कि उधित बेड़ पर नहीं था उधित आखिर इस बिमार हालत में कहां चला गया था इतने में धुरुफ को फिर से कॉरिडोर से एक आवाज आई उसे लगा कि शायद उधित कॉरिडोर में ही उसे ढूंड रहा होगा वो जैसे ही भार गया उसे सामने से उसकी तरफ बढ़ते कदमों की आवाज सुनाई देने लगी उन कदमों की आवाज तेज हो रही थी कि तभी उसके कंधे पर एक हाथ आया धुरुफ की हार्टबीट तेज हो गई और वो जटके से पीछे मुड़ा उसने देखा कि पीछे उधित खड़ा था उधित ने धुरुफ से पूछा कि उसे क्या हुआ है और वो इतना डरा हुआ क्यूं है धुरुफ कुछ नहीं बोला उधित ने फिर से उससे पूछा कि क्या उसे भी वो सब आवाजे सुनाई दी धुरुफ को अब कुछ समझ नहीं आ रहा था तब ही धुरुफ को एक औरत के रोने की आवाज सुनाई देने लगी और इसके बाद धुरुफ ने जो देखा उसे देख उसकी पूरी रुह काप उठी उधित के ठीक पीछे बही लाल साड़ी वाली औरत अपना भानक चहरा लिए खड़ी हुई थी वारत धुरुफ के पास आई उसे घूर के देखा और पीछे मुड़कर कोरिडोर के दूसरी तरफ रोती हुई चलने लगी धुरुफ को मानो कोई साप सुन गया था इतना भ्यानक एक्सपीरियंस उसके साथ आज तक नहीं हुआ था धीरे धीरे वोरत अंधेरे में कहीं गायब हो कई ताज़्व की बात तो ये थी कि उधित को इस बार कुछ नहीं दिखा और नाही कुछ सुनाई दिया अगले दिन सुभा सुभा धुरुव और उधित जब वारडन के पास ये बात लेकर गए तो वॉडन ने उन्हें बताया कि 15 साल पहले उस हॉस्टिल के अंदर एक औरत की लाश मिली थी किसी को ही उस औरत की बारे में कुछ नहीं पता पर तब से कई बच्चों ने रात के समय कॉरिडोर में एक लाल साडी वाली औरत को देखा है साथ-साथ कई स्टूडेंट्स ने ये भी दावा किया है कि उन्होंने देर रात में किसी औरत की रोनी की यवाजे और पाइल की यवाजे भी सुनी है वॉडन ने ये भी बताया कि उस औरत ने कभी किसी को नुकसान नहीं पहचाया है उसकी आत्मा बस उस हॉस्टिल में भटकती रहती है और इसलिए आज भी वहाँ लोग बिना किसी डर के रहते हैं वोडन की ये बात सुनकर उधित और धुरुव बुरी तरह डर गए क्योंकि जो उधित और धुरुव ने देखा था वो जरूर उसी औरत की आत्मा थी कोई माने या ना माने पर उन दोनों ने उस आत्मा को अपनी आँखों से देखा था अगले ही हफते उन दोनों ने किसी और हॉस्टिल में शिफ्ट कर लिया लेकिन उस रात को वो शायद कभी नहीं भूल पाएंगे दोस्तों क्या आप ऐसे हॉस्टिल में रह सकते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताएं और हाँ हमारे चैनल खूनी मंडे को सब्सक्राइब करना मत भूलना